तो गाइस अब हम किसके बारे में बात करेंगे, थोड़ा सा कर्सर के बारे में और बात करेंगे कि कर्सर होता क्या है और कैसे वर्किंग, इसकी इनर वर्किंग कैसे होती है, राइट। क्योंकि गाइस अगर आप यहाँ पे देखो तो हम बेसिकली क्या देखा हमने कि जो हमारा projection, selection and selection args होके जो हमने क्वेरी में उसके पैरामीटर्स पास करे, राइट। कि ये क्वेरी किसके लिए थी गाइस, जो हमें डेटाबेस से हमारी जो टेबल थी वो डिस्प्ले हो जाए। अब वो हमने किसमें स्टोर करा गाइस, कौन से टाइप के डेटा टाइप में, कर्सर टाइप के डेटा टाइप में। अब ये कर्सर टाइप का डेटा टाइप ये होता क्या है और ये बेसिकली करता क्या है, ओके। तो बेसिकली कर्सर क्या होता है, एक ऑब्जेक्ट है जो कि रिप्रेजेंट कर रहा है गाइस टेबल की नंबर ऑफ रोज को। तो ये table of number of rows को कैसे रिप्रेजेंट कर रहा है, आप कहोगे कि यार आपने बताया था पहले ही कि सर, आ, ये क्या है, एक वर्चुअल टेबल है। अब आप कह रहे हो एक बंच ऑफ रोज को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो गाइस आप ऐसा सोचो, कर्सर आया, सबसे पहले स्टार्ट हुआ राइट क्वेरी में, तो सबसे पहले क्या नेम, टेबल नेम डिस्प्ले हुआ, उसने टेबल नेम डिस्प्ले करवा दिया। फिर वो उसने कहा अच्छा ये टेबल की फॉर्म में आ रहा है, तो क्योंकि गाइस ये एसक्यूलाइट का एक ऑब्जेक्ट है तो ऑब्वियसली इसे पता है कि ये क्या टेबल के फॉर्म में डिस्प्ले होगा, इसने टेबल बना दी। उसके बाद ये कॉलम्स पे आया, इसने कॉलम्स के नेम रिप्रेजेंट करवा दिए। फिर किस पे आएगा गाइस, ये स्टार्ट कहाँ से होगा, बेसिकली रो से स्टार्ट होगा, जीरो वन टू थ्री। ये भी गाइस कहाँ से स्टार्ट होता है, इसका इंडेक्सिंग कहाँ से शुरू होती है, जीरो से होती है, किसकी तरह, एरे की तरह। कर्सर कहाँ से स्टार्ट होता है, जीरो से। अब जब मैं कह रहा हूँ गाइस कर्सर स्टार्ट होता है जीरो से, इसका मतलब जो इंडेक्स वैल्यू होती है, जैसे मैंने आईडी वन दी गाइस, तो वो कर्सर की कौन सी वैल्यू होगी, जीरोथ वैल्यू होगी, ओके। जीरो वाले इंडेक्स पे आईडी वन सेव होगा। इसकी डिटेल में गाइस हम थोड़ी बाद में जाएंगे कि ये कर्सर की बेसिकली रिप्रेजेंटेशन कैसे होती है। फिलहाल हम सिंपल इसके ऊपर ऊपर का समझ रहे हैं कि ये वर्क कैसे करता है, ताकि हम क्या वर्क कर सकें गाइस, इसको अप्लाई कर सकें किसमें, अपने पेट्स ऐप में। फिर गाइस जैसे अब हमारी टेबल है, राइट, मेरी टेबल थी पेट नाम की। अब गाइस में अगर मैं कर्सर अप्लाई कर दूंगा तो बेसिकली क्या हुआ, अगर मैंने प्रिंट करा क्वेरी में सिलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम पेट्स, तो ये कर्सर कहाँ से शुरू होगा, आईडी वन से शुरू होगा गाइस। और ये क्या सारी जो टेबल को ये दिखा रहा है, तो बेसिकली कितनी रोज हमारी सिक्स रोज हैं, तो उन सिक्स रोज को कौन डिस्प्ले करवा रहा है, कर्सर डिस्प्ले करवा रहा है गाइस। क्योंकि जो डेटा रिट्रीव करने का जो मेथड होता है वो किसमें होता है, कर्सर में होता है। अब अगर मैं गाइस सिंपल क्या दे दूं, एस्ट्रिक सिलेक्ट एस्ट्रिक कमांड दे दूं, राइट, फ्रॉम पेट्स, तो गाइस इसमें क्या होगा, सारी हमारी पूरी टेबल प्रिंट हो जाएगी। लेकिन मैंने वहां पे कंडीशन लगा दी where name equals to Toto, तो बेसिकली गाइस मैंने यहाँ पे क्या करा, कर्सर को लिमिट कर दिया किस पे, एक रो पे, और वो सिर्फ कर्सर फिर क्या दिखाएगा, सिंपल एक रो दिखाएगा। अब जो गाइस हमने क्वेरी पहले दी थी उसके हिसाब से क्या दिखाया, name and breed from pets. तो हमारा सिंपल अगर मैं उसमें वेयर कंडीशन हटा दूं, सिलेक्शन और सिलेक्शन आर्क्स वाली स्टेटमेंट थी उसे क्या कर दूं, नल कर दूं, तो कर्सर हमारा क्या दिखाएगा, क्या डेवलप करेगा, ये टेबल डेवलप करेगा जिसमें नेम एंड ब्रीड होगी, नेम शो होगा, ब्रीड शो होगी, नेम शो होगा एंड ब्रीड शो होगी।
तो बेसिकली गाइस कर्सर क्या दिखाता है, जितनी उसको इन्फॉर्मेशन मिलती है उतनी ही वो टेबल डेवलप करता है और हमें रोज एंड कॉलम शो करता है। अब गाइस ये ऑलरेडी कर्सर क्या है, हमारी एक वेल डिफाइंड क्लास है किसमें, एंड्रॉइड फ्रेमवर्क में, जिसे हम सिंपली यूज कर लेते हैं। और इसके कुछ मेथड्स भी हैं जो हमें क्या करना है, यूज करना है, जैसे move to first, move to last, move to next, move to position and move to previous. ये थोड़ा और डिटेल में गाइस अभी आगे चलेंगे कि बेसिकली वाले मेथड्स क्या होते हैं और कैसे यूज करते हैं। पहले क्या देखते हैं गाइस अपने ऐप में इसे अप्लाई कैसे करना है। अब गाइस जो हमारा ऐप में जब अप्लाई करोगे आप, फिलहाल तो जो हमारा जब लेसन टू, ये हमारा लेसन टू चल रहा है राइट, तो गाइस लेसन टू के खत्म होने पर हमारा ऐप कुछ ऐसा दिखेगा जिसमें क्या दिखेंगे, हमें डिस्प्ले होगा कि चार रोज हैं हमारे पैट में और वो हमें बेला, पूडल, पूरी ये नाम पूरा दिखेगा। जो जैसे ये क्या आईडी आ गई, नेम आ गया, ब्रीड आ गई, जेंडर आ गया एंड वेट आ गया, राइट। तो गाइज ये तो हमारी हो गई फाइनल लेसन टू की जो इंटरफेस होगा। और गाइज ऑब्वियसली बात है जब तक हम इस ऐप को फिनिश करेंगे तो हम अच्छे से डिस्प्ले करवाएंगे इसे, इसका यूजर इंटरफेस भी अच्छा करेंगे। बट फिलहाल के लिए गाइज हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे लेसन टू तक। लेसन टू तक का हमारा एम क्या है कि हमें कैसे, पहले हमने ये सीख लिया स्टार्टिंग में कि कैसे हमें इंसर्ट कैसे करवाना है डेटा। अब गाइस हमें ये सीखना है कि हमें उसे डिस्प्ले कैसे करवाना है, किसको, यूजर को। जो डेटा Input करा वो दिखेगा भी तो, राइट। तो गाइस ये तो हो गया हमारा लेसन टू तक का। लेकिन अभी फिलहाल हमें क्या चाहिए, हमें अभी यूजर इंटरफेस में कोई चेंज नहीं चाहिए। हमें चाहिए जैसे वो दिखा रहा है नंबर ऑफ रोज इतनी, सिंपल इंसर्ट ओके, लेकिन सिंपल अभी हमें सिर्फ कर्सर इंप्लीमेंट करना है, उस पर शो नहीं करना है अभी, ओके। तो गाइज अभी हमें क्या करना है, जो कैटलॉग एक्टिविटी थी जावा की, उसमें हमारा जो रॉ क्वेरी वाला मेथड था, क्योंकि गाइज अगर आप देखोगे अपने कोड में तो हमने जो कर्सर वाला जो डिस्प्ले इंफो वाला हमारा मेथड था जो डिस्प्ले करवा रहा था रोज, तो उसमें हमारा ऑलरेडी रॉ क्वेरी मेथड लगा हुआ है। तो अब हमें उसमें चेंजेस करने हैं और शो अब भी वैसे ही होगा गाइस, इसके यूआई में हमें कोई चेंज नहीं करना। वो वाला जो मैंने अभी आपको मॉक दिखाया था, मॉक डिजाइन की लेसन टू के खत्म होने तक हमें ऐसे दिखेगा, तो वो अभी आगे और डिस्कस करेंगे। बट फिलहाल हमें यूआई सेम रखना है गाइस, एंड सिंपल हमारा जो रॉ क्वेरी मेथड है वो चेंज करना है। उसकी जगह हमें क्या करना है, प्रोजेक्शन लगाना है, और कौन सा मेथड लगाना है, जो हमारा क्वेरी मेथड है वो लगाना है। रॉ क्वेरी की जगह क्वेरी मेथड लगाना है। तो चलते हैं गाइस अपने एंड्रॉइड स्टूडियो पे और देख लेते हैं वर्क कैसे करेगा। तो गाइस हम आ गए अपने एंड्रॉइड स्टूडियो पे, इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं गाइस थोड़ा, ताकि थोड़ा बेटर दिखे। एंड अगर गाइस इसमें आप देखो तो हमारा जो डिस्प्ले डेटाबेस इन्फो वाला मेथड था, राइट, जो हम पहले ही अप्लाई कर चुके थे, इसमें अगर हम देखें अब क्या क्या था, एक तो हमारा इंस्टेंस, यहाँ पे क्या इंस्टेंस यूज कर रहे थे डेटाबेस का ऑब्जेक्ट में, वो हमने देख लिया। अब गाइस डिस्प्ले कौन, अभी तक हम क्या कर रहे थे, डिस्प्ले हो रहा था number of rows, number of rows, number of rows, right. तो वो किसकी हेल्प से डिस्प्ले हो रहा था, कर्सर की हेल्प से, कर्सर टाइप के ऑब्जेक्ट से। अब गाइस आपको ये समझ में आ गया होगा क्योंकि अब हमने डिस्कस कर चुके हैं। मैंने आपको बताया था यहाँ पे अगर आप देखो तो गाइस ये क्या हो रहा है, डेटाबेस का ऑब्जेक्ट यूज कर रहे हैं डॉट रॉ क्वेरी। ये मैंने आपको बताया था कि हम सिंपल रॉ क्वेरी भी से भी डिस्प्ले करवा सकते हैं। यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया, सिलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम सिंपल क्या रखा है इसने, पेट नेम और सिलेक्शन आर्क्स क्या ले लिया, नल ले लिए। तो बेसिकली गाइस इसने क्या कर दिया, जितनी भी चीजें होंगी वो प्रिंट करवा देगा। लेकिन फिलहाल हम जो इसमें प्रिंट करवा रहे थे गाइस वो सिंपल क्या था कि रो प्रिंट करवा रहे थे। हमने यहाँ पे अगर आप देखो तो डिस्प्ले व्यू में नंबर ऑफ रोज प्रिंट करवाए थे खाली। और कौन सा मेथड यूज कर रहे थे उसके लिए, कर्सर वाला जो ऑब्जेक्ट था राइट, इसमें अब हमारी क्वेरी सेव है, उसको सिंपल मैंने मेथड यूज कर लिया था गेट काउंट। अब ये गेट काउंट मेथड क्या होता है गाइस, ये किसका होता है, कर्सर का मेथड होता है, और ये क्या करता है, जितनी नंबर ऑफ रोज होती हैं वो काउंट कर लेता है। तो इस लॉजिक से हमें क्या मिल रहा था गाइस, जो हमारी रोज की काउंट थी वो मिल रही थी। अब गाइस रॉ क्वेरी मैंने आपको बिल्कुल स्टार्टिंग में जब मैंने ये बताया था कि कैसे हमें अब डिस्प्ले करवाना है अपना वो क्या डेटाबेस, तो मैंने आपको क्या बताया था कि हम रॉ क्वेरी कभी यूज़ नहीं करते, राइट। रॉ क्वेरी क्यों यूज़ नहीं करते हैं गाइस हम, क्योंकि सिंपल मैंने बताया था इसमें एरर होने के बहुत चांसेस हैं और ये सही नहीं रहता गाइस। सिंपल हम क्या यूज़ करते हैं, अपना क्वेरी मेथड यूज़ करते हैं instead of raw query use करके एसक्यूएल की। तो मैं इसे क्या कर दूंगा गाइस, डिलीट कर दूंगा पूरा, क्योंकि मुझे अब इसकी ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले अब क्या गाइस क्या लेंगे हम यहाँ पे, अपने प्रोजेक्शन लेंगे। और प्रोजेक्शन क्यों लेंगे, क्योंकि गाइस अब हमें क्या लेनी है, अपने क्वेरी मेथड के थ्रू रन करना है, राइट। और क्वेरी मेथड में क्या होता है गाइस, हमारे पैरामीटर्स हैं, तो उसमें से एक पैरामीटर क्या है, प्रोजेक्शन है, तो प्रोजेक्शन से स्टार्ट करेंगे। तो मैं प्रोजेक्शन किस टाइप का ले लूंगा गाइस, स्ट्रिंग टाइप का। तो ये क्या आ गया गाइस, स्ट्रिंग टाइप का। यहाँ पे क्या ले ली मैंने, एरे टाइप की ले लिया, एरे ले ली इसकी, एंड इसमें क्या डाल दिया, प्रोजेक्शन। प्रोजेक्शन में मैंने ले लिया अपनी बॉडी दे दी, राइट। हमें प्रोजेक्शन में क्या क्या डिस्प्ले करवाना है गाइस, हमें सब कुछ डिस्प्ले करवाना है, तो मुझे पूरी टेबल डिस्प्ले करवानी है। तो मैं क्या दे दूंगा यहाँ पे, पेट एंट्री ले लेंगे सबसे पहले। पेट एंट्री डॉट क्या आएगा गाइस हमारा, सबसे पहले आईडी आएगा, तो मैं आईडी ले लेता हूँ। फिर इसके बाद गाइस क्या प्रिंट होना है मेरा, पेट एंट्री के साथ क्या प्रिंट करूंगा अब गाइस, इसके बाद नेम प्रिंट होना है हमारा, कॉमा। इसके बाद हम फिर से पेट एंट्री ले लेंगे। पेट एंट्री में अब क्या प्रिंट करवाना है गाइस हमें, नेम। नेम के बाद क्या है गाइस, ब्रीड था हमारी टेबल में। फिर से पेट एंट्री ले लिया गाइस मैंने, पेट एंट्री डॉट, अब ब्रीड हो गया है हमारा। इसके बाद क्या था गाइस, जेंडर था, जेंडर आ गया, एंड ये हमारा क्या आ गया, लास्ट आ गया गाइस। पेट एंट्री डॉट क्या आ गया गाइस हमारा, वेट। वेट क्या थी हमारी लास्ट वैल्यू थी जो हमें डिस्प्ले करवानी है। और यहाँ पे क्या देना है गाइस, सेमीकोलन देना है, इसको मत भूलना। तो यहाँ पे क्या हो गया गाइस, हमारा स्ट्रिंग तैयार हो गया। और ये बेसिकली गाइस क्या है, हमारा प्रोजेक्शन है जिसमें सारी वैल्यूज जो पैरामीटर है, राइट, जो कर्सर के पैरामीटर है पास होगा। अब गाइस मुझे किस टाइप का वो चाहिए, किस में स्टोर करना है, कर्सर में स्टोर करना है, राइट। और मैंने इसका वेरिएबल ले लिया कर्सर। अब db डॉट सिंपल मैं कौन सा मेथड लगा सकता हूँ, क्वेरी मेथड लगा सकता हूँ गाइस। यहाँ पे यहाँ पे क्वेरी मेथड पे गाइस सेमीकोलन लगा देते हैं। और क्वेरी मेथड में अब क्या रन होगा गाइस, हमारा टेबल नेम था, सबसे पहला पैरामीटर क्या था हमारा, टेबल नेम। तो मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, पेट एंट्री डॉट क्या आएगा गाइस, हमारा टेबल नेम आ गया।
इसके बाद गाइस क्या आएगा हमारा, प्रोजेक्शन आ गया, तो मैंने यहाँ पे प्रोजेक्शन दे दिया। और इसके बाद अगर आप देखो, इसके बाद क्या था गाइस, और भी पैरामीटर्स थे हमारे, सिलेक्शन, सिलेक्शन आर्क्स। तो फिलहाल हम कोई सिलेक्शंस नहीं दे रहे हैं, तो सिंपल क्या कर दूंगा गाइस, मैं नल दे दूंगा इसे। तो हमारे कितनी वैल्यूज थी गाइस नल की, सब पे मैं दे दूंगा नल। सिलेक्शन पे नल आ गया हमारा, सिलेक्शन आर्क्स पे नल आ गया। आप देख भी सकते हो गाइस, जैसे जैसे मैं सिलेक्शन दे रहा हूँ सब पे ये दिखा भी रहा है कि किस पे किस पे इसके जो पैरामीटर्स है उसकी वैल्यू दिखा रहा है कि सिलेक्शन है, सिलेक्शन आर्क्स है, ग्रुप बाय है, ये क्या आ गया हैविंग पे आ गया, और एक लास्ट और बचेगा हमारा आई थिंक ऑर्डर बाय पे, एंड ये भी क्या आ गया हमारा नल आ गया। इसे गाइस आप एक लाइन में भी लिख सकते हो, सिंपल पैट मैंने इसे अलग-अलग लाइन में क्यों लिखा है ताकि आपको थोड़ा बेटर दिखे, ओके, क्योंकि यहाँ पे पूरी लाइन में आता नहीं है। प्रोजेक्शन भी एक लाइन में लिख सकते हो आप और एक क्वेरी भी एक लाइन में लिख सकते हैं जैसे हमारा उसमें लिखा हुआ था। तो गाइस ये चीज़ होपफुली इसे एक बार क्या कर देते हैं, रिफैक्टर कर लेते हैं। रिफैक्टर किससे करते हैं, कंट्रोल ऑल्ट प्लस एल, ठीक है। रिफैक्टर मतलब गाइस होपफुली अभी तक आपको अंदाजा हो गया, रिफैक्टर बेसिकली बस कोड को रीऑर्गेनाइज करना होता है, राइट। तो मैंने यहाँ पे रीऑर्गेनाइज कर लिया ताकि थोड़ा बेटर दिखे। तो गाइस यहाँ पे क्या हो गया हमारा, ये कंप्लीट हो गया है। हमने क्वेरी यहाँ पे क्या कर दिया है, दे दी है। अब जब आप इसे रन करोगे गाइस आपकी एक रो दिखेगी आपको, राइट, जो हमें दिख ही रही थी ऑलरेडी। तो ऐसा नहीं है, ज़रूरी नहीं है गाइस जब आप रन करोगे यार एक बार इस चीज़ का ध्यान रखना गाइस, जो डेटा का, जो हमारा ऐप का डेटा था उसे क्लियर कर लेना, वरना ये रन नहीं होगा। एज यूजुअल मैंने आपको रीज़न बता रखा है पहले भी कि हमें ऐसा क्यों करना पड़ रहा है, तो वो होगा। तो गाइज यहाँ पे हमारी क्या हो गई, जो हमने क्या सीखा था, प्रोजेक्शन कैसे देना है और कर्सर में टेबल शो कैसे करनी है। तो यहाँ पे गाइज अगर मैं इसको टेबल को देखूं तो बेसिकली ये क्या हो गया हमारा सिलेक्ट। अगर आप इसे क्वेरी के टाइप में देखो तो मैं सिंपल यहाँ पे सिलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम पेट्स ही कर रहा हूँ एक तरीके से, क्योंकि गाइज हमारी सारी ही टेबल डिस्प्ले हो रही हैं। मैं या तो यहाँ पे सिलेक्ट अगर वैसे लिखो आप बिल्कुल, तो बेसिकली मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, आईडी प्रिंट कर दो, सिलेक्ट कर रहा हूँ मैं आईडी, फिर सिलेक्ट कर रहा हूँ नेम, फिर सिलेक्ट कर रहा हूँ क्या ब्रीड। तो बेसिकली गाइज ये वाली स्टेटमेंट जो ड्रॉ क्वेरी में अगर लिखता मैं तो इसे ऐसे लिखता, जो हमने किस में लिखी है, क्वेरी मेथड में आर्ग्यूमेंट्स के थ्रू लिखी है। तो गाइज इस चीज़ में होपफुली आपका कंफ्यूजन अब दूर हो गया कि कैसे हम इसे कोडिंग में लिखेंगे और बेसिकली क्या प्रोसेस, जैसे हमारा पहले डिस्प्ले हो रहा था गाइस वो भी अब भी वैसी ही डिस्प्ले होगा यूआई में, क्योंकि यूआई में अब भी हम क्या प्रिंट कर रहे हैं गाइस, रो ही प्रिंट कर रहे हैं, और रो अभी हमारी कितनी है उतनी ही है, क्योंकि हमने कोई नया डेटा इंसर्ट नहीं करा है। ये सिंपल क्या है, कर्सर दोबारा कह रहा हूँ गाइस, यहाँ पे हमारा क्या हो रहा है, बेसिकली डिस्प्ले करवा रहे हैं, ओके।